नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हम आपके साथ एक नए और बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर, यानी फ्रेंड्स आज इस वीडियो में बात करेंगे वसीयत किसे कहते हैं, वसीयत और वरासत में क्या अंतर होता है। साथ ही साथ एक मैटर पे बात करेंगे जिसमें कोर्ट में फैसला सुनाया है कि अगर कोई भी वसीयत करता है, अगर उसमें वसीयतकर्ता के द्वारा कई उत्तराधिकारी का नाम दिया जाता है तो उसमें किस उत्तराधिकारी को आ, क्या उसमें प्रॉपर्टी मिलने वाली है, कि जितने भी लोग हैं क्या सभी को वहाँ पे हिस्सेदारी मिलेगी या जितना उसमें कहा गया है उसी की बात मानी जाएगी वसीयत के कर्ता के द्वारा जो उसमें कहा गया है। तो एक मामला है वो जो कि इलाहाबाद का है, उसमें कोर्ट ने फैसला सुनाया है, तो उस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे आज वसीयत के बारे में। मामला क्या है कि प्रॉपर्टी पर एक वारिस होने पर दूसरे के अधिकार पर क्या असर पड़ता है, इस पर हम बात करेंगे। मेन टॉपिक यही है कि अगर कोई वसीयत करता है और एक वारिस जो है उसके अलावा अगर कोई अदर वारिस है उस प्रॉपर्टी का, तो उससे क्या असर पड़ेगा दूसरे पर, इस वीडियो में आप पूरे अच्छे से सीखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वसीयत के बारे में। वसीयत किसे कहा जाता है? तो वसीयत एक कानूनी तौर पर एक मान्य दस्तावेज है जिसके जरिए अपनी संपत्ति अपनी इच्छा से किसी संबंधित व्यक्ति को अपनी मृत्यु के बाद सौंपते हैं। अगर आप नाबालिग नहीं हैं तथा मानसिक रूप से स्वस्थ हैं तो भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम 1925 के अनुसार अपनी वसीयत लिख सकते हैं। वसीयत खुद या वसीयत खुद लिख सकते हैं या टाइप टाइपराइटर से आप टाइप करवा सकते हैं, जो कि जाके अपने तहसील में मिल सकते हैं, वहाँ से अपनी वसीयत नामा कर सकते हैं। उसमें आ, कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स आप लगा के वसीयत जो कि रजिस्टर ज़रूर करवाएं तहसील में। अगर आप रजिस्टर नहीं करवाते हैं तो वहाँ पे आपके वसीयत की वैल्यू नहीं मानी जाएगी। इसलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, वसीयतनामा लिखने से आपको रजिस्टर कराना है। इसमें क्या-क्या ज़रूरत होती है अगर हम बात करें तो वसीयतकर्ता के पूरा स्टेटस, यानी वो कहाँ पे है, लोकेशन क्या है, उनकी ज़मीन पूरा पता होता है। वसीयतकर्ता के वसीयतकर्ता के बाद अगर बात की जाए तो कितनी प्रॉपर्टी है उसका पूरा ब्यौरा देना होता है। प्रॉपर्टी के ब्यौरा देने के बाद आप उस प्रॉपर्टी की लोकेशन को बारे में बताएंगे, साथ ही साथ किसके नाम आप प्रॉपर्टी करना चाहते हैं, किसको देना चाहते हैं अपने मृत्यु के बाद, उनका पूरा डिटेल रहेगा। साथ ही साथ उसमें गवाह रहेंगे, दो गवाह कम से कम, उनके सिग्नेचर, उनके थंब इंप्रेशन, सारा कुछ उसमें जो कि ऐड होता है। अब बात करेंगे वसीयत और वस वरासत में क्या अंतर आता है। वसीयत क्या होता है, जिसे आप कोई भी प्रॉपर्टी है, कोई भी ज़मीन है, वो आप अपने मृत्यु के बाद किसे देना चाहते हैं वो आप वसीयत कर सकते हैं। वरासत क्या होता है कि आप अगर किसी भी ज़मीन का, प्रॉपर्टी का आपने वसीयत नहीं किया है और आप नहीं रहते हैं तो उसके दौरान आपके जितने भी पुत्र हैं उन सब में या पत्नी जीवित है तो उनको या पुत्रों में वो आपकी प्रॉपर्टी को बांट दिया जाएगा बराबर बराबर हिस्से में। लेकिन वसीयत में ये होता है कि अगर वसीयत आपका भले सगा बेटा है, अगर आप उसे नहीं देना चाहते हैं, आप अगर वसीयत में लिख सकते हैं, लिख देते हैं कि मैं ये ज़मीन अपनी इस बच्चे को नहीं दे रहा हूँ, तो वो उनको नहीं दी जाएगी। ठीक है, भले ही उनका खुद का बेटा है, लेकिन वरासत होता है कि अगर आपने वसीयत नहीं की है, जो भी ज़मीन है तो आप अपने बेटे को दे सकते हैं, मतलब आप बढ़ जाएगी, चाहे आपका बेटा किसी भी प्रकार का हो, चाहे वो नालायक हो, बेईमान हो, गुंडा हो, कुछ भी हो, वो बढ़ जाएगी। समझ गए हैं बात? वसीयत और वरासत में समझ गए होंगे। ठीक है, तो इस तरह से अगर हम बात करें जो ये मामला है वसीयत का, तो सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर इलाहाबाद खंडपीठ ने भी यहाँ पे बात साफ कर दी है कि अगर कोई भी ज़मीन है, कोई भी प्रॉपर्टी है, मान लीजिए यहाँ पे जो बात कही गई थी, ये बात थी कि एक व्यक्ति थे इलाहाबाद की, अगर बात की जाए तो वहाँ पर उनकी ज़मीन थी और उनका कुछ मकान भी था। तो उन्होंने वसीयत में लिखा था कि मेरी ज़मीन जो है मेरी पत्नी को दिए जाए अगर वो ज़िंदा है तो, या तो अगर वो ज़िंदा नहीं है तो वो बेटी को दी जाए। कितना किसको दी जाएगी? बेटी को दी जाएगी पूरी प्रॉपर्टी। अगर पत्नी ज़िंदा है तो पत्नी को दी जाएगी, अगर पत्नी जीवित नहीं है तो पूरी प्रॉपर्टी का मालिकाना हक बेटी को दिया जाएगा। अगर बेटी ही पहले अगर अगर नहीं रहती है दुनिया में तो वो पत्नी के नाम पूरी हो जाएगी। साथ ही साथ अगर दोनों नहीं रहती हैं तो वहाँ पे उनके पौत्रों को दिया जाएगा, यानी बेटी के जो पुत्र हैं उनको दिया जाएगा, और वो ज़मीन या कोई भी प्लॉट है तो जितना हिस्सा उनको बोला गया है तो उनको दिया जाएगा। तो मान लीजिए कि अगर अब यहाँ पे जो पौत्र हैं वो चाहते हैं कि मेरा भी नाम वसीयत में है और मुझे भी ज़मीन मिलनी चाहिए या प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए, तो उन लोगों को तब तक नहीं मिलेगी जब तक ये दोनों में से कोई एक ज़िंदा है, चाहे पत्नी ज़िंदा हो चाहे आप उनकी बेटी। अगर दोनों अगर यहाँ पे जीवित हैं तो सबसे प्राथमिकता जिसको पहले बोला गया है उसको मिलेगी, अगर वो नहीं है तो दूसरे कंडीशन पर जो व्यक्ति है उसको दिया जाएगा। अगर उन दोनों में से कोई नहीं है तब ये कोर्ट इस पर फैसला करेगी कि अब ये ज़मीन किसको दी जाएगी। ठीक है, तो फर्स्ट प्रायोरिटी उसी की होती है जिसके नाम पूरी बात कही गई है। तो मुख्य बात यही है कि जो भी प्रॉपर्टी आप जिसके नाम करते हैं तो सबसे प्राथमिकता उसी को दी जाएगी जिसके नाम आप करते हैं। तो फ्रेंड्स, आशा करते हैं ये बात समझ में आ गई होगी। अगर कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।